आप देख रहे हैं chauhan videos और आज इग्नू के जून 2023 EXAM RESULT के ऊपर इग्नू की तरफ से नई अपडेट जो है वो जारी की गई है। इग्नू की तरफ से EARLY DECLARATION जो है उसका रिजल्ट की फर्स्ट अपडेट को पब्लिश कर दिया गया है। EARLY DECLARATION होता क्या है उससे पहले मैं आपको बता दूं, ये जो रिजल्ट का लिंक है ये वही लिंक है जिसके बारे में मैंने आपको कल भी जानकारी दी थी। कल जब मैंने अपनी वीडियो बनाई थी उसमें आपको जानकारी दी थी और इस लिंक को दिखाया था कि इसमें आपके लिए 26 जून 2023 का स्टेटस यहाँ पर नज़र आ रहा है। जब आप आज इस लिंक को दोबारा ट्राई करेंगे, इसका जो लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स खोलिए और वहाँ पर जो लिंक दिया गया है जून 2023 के EXAM RESULT का, उसको जब आप क्लिक करेंगे तो आप सीधा यहाँ पर पहुँच जाएंगे। और आज अगर आप देखेंगे इसको तो यहाँ पर ब्रैकेट में EARLY DECLARATION भी नज़र आ रहा है। अब EARLY DECLARATION होता क्या है तो उसके बारे में मैं आपको जानकारी दे दूं कि जब एग्ज़ाम शुरू होने वाले थे तो उससे पहले मैंने आपको जानकारी दी थी कि ऐसे स्टूडेंट जो कि फाइनल ईयर में है या फिर उनका फाइनल ईयर के एक या दो सब्जेक्ट रहता है जिसका रिजल्ट नहीं आया, जिसकी वजह से उनका जो पूरा डिग्री है, पूरा कोर्स है वो अटका हुआ है, तो उस एक या दो एग्ज़ाम का वो जल्दी रिजल्ट चाहते हैं ताकि उनका आगे कहीं वो पढ़ाई करना चाहते हैं या जॉब रिलेटेड कोई काम करना चाहते हैं और उनके पास उसका कॉल लेटर भी है और जिसकी वजह से उनको जल्दी से जल्दी अपनी MARKSHEET चाहिए और उनको पास करना है कोर्स। तो ऐसे जो स्टूडेंट हैं वो EARLY DECLARATION का फॉर्म भर देते हैं ताकि उनका रिजल्ट जो है वो जल्दी डिक्लेयर कर दिया जाए। तो ऐसे स्टूडेंट जो होते हैं उनका EARLY DECLARATION का रिजल्ट जो है वो उसकी फर्स्ट अपडेट यहाँ पर आज जारी की गई है। अगर आपने फाइनल ईयर के आप स्टूडेंट थे और आपने EARLY DECLARATION का फॉर्म भरा था तो आपके रिजल्ट की फर्स्ट अपडेट भी यहाँ पर जारी कर दी गई है, जिसको आप चेक कर सकते हैं। पहले अगर हम पिछले कुछ सेशंस की बात करें, खासकर ये जो कोविड और कोविड का लॉकडाउन हुआ था उसके बाद से अगर हम बात करें तो EARLY DECLARATION का फॉर्म भरना भी बंद हो गया था और EARLY DECLARATION का जो ये रिजल्ट का डिक्लेयर होता है वो भी बंद कर दिया गया था। लेकिन इस बार से आपके लिए फिर से वही सिस्टम जो है वो लागू कर दिया गया है। पुराना सिस्टम जो कि आपका कोविड के लॉकडाउन से पहले होता था। कोविड के लॉकडाउन से पहले इस तरीके का कुछ सिस्टम था कि जो भी स्टूडेंट एग्ज़ाम देते थे उसमें अगर कोई स्टूडेंट है जिसने एग्ज़ाम शुरू होने से पहले EARLY DECLARATION का फॉर्म भरा है तो उनका रिजल्ट जल्दी डिक्लेयर कर दिया जाता था। और उसके बाद आपके जो नॉर्मल स्टूडेंट है जिन्होंने किसी भी तरीके का कोई फॉर्म फिलअप नहीं किया है, सिर्फ अपना जून 2023 का एग्ज़ाम फॉर्म भरा है और अपने एग्ज़ाम दिए हैं, उनका रिजल्ट जो है वो बाद में डिक्लेयर किया जाता था। तो इस बार ऐसा ही हुआ है कि EARLY DECLARATION का फॉर्म जिन स्टूडेंट्स ने भरा था उनका रिजल्ट यहाँ पर पहले डिक्लेयर कर दिया गया है, जिसको आप यहाँ पर से चेक कर सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं कि EARLY DECLARATION का फॉर्म क्या है और उसकी डिटेल्स क्या है तो उसके बारे में मैं आपको जानकारी दे देता हूँ।
ये आपके लिए EARLY DECLARATION का फॉर्म होता है जिसको आपको फिल करके अपने जो भी आपका एवोल्यूशन सेंटर है वहाँ पर सबमिट करना होता है। लेकिन इसकी खास बात यह है कि सिर्फ फाइनल ईयर के जो स्टूडेंट होते हैं वही इसको फिल कर सकते हैं, या ऐसे स्टूडेंट जिनका एक या दो सब्जेक्ट का जो एग्ज़ाम का रिजल्ट आना है वो रहता है, उनको कुछ एविडेंस भी यहाँ पर सबमिट करने होते हैं, जिससे कि ये पता उनको चल पाए कि उनको सच में अपना रिजल्ट जो है उसको जल्दी उनको EARLY DECLARATION की ज़रूरत है कि उनका कहीं पर उनको जॉब का ऑफर आ गया तो जॉब लेटर की फ़ोटोकॉपी, या फिर कहीं पर उनका एडमिशन हो चुका है तो उसकी फ़ोटोकॉपी वगैरह उसको डॉक्यूमेंट को एविडेंस के तौर पर भी साथ में सबमिट करवाना पड़ता है। जब आपकी एप्लीकेशन को एक्सेप्ट कर लिया जाता है तो उसके बाद फिर आपका जो रिजल्ट है वो जल्दी डिक्लेयर कर दिया जाता है उन सब्जेक्ट्स का जिनका आपने यहाँ पर जो EARLY DECLARATION का फॉर्म है वो भरा होगा। तो इस तरीके का फॉर्म जिन भी स्टूडेंट ने भरा है उनका रिजल्ट की फर्स्ट अपडेट अब जारी कर दी गई है, आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही।